क्या आपको पता है एविएशन इंडिस्ट्री हर साल लाखों नौकरियां क्रेट करती है पर क्या आपने कर भी सोचा है ये लोग क्या काम करते हैं तो आज किस फीडियो में हम बात करेंगे कैबिन क्रू और ग्राउं स्टाफ के बारे में अगर आपको भी एविएशन इंडिस्ट्री में अपना करियर बनाना है तो अफिर आप एरपोर्ट पे चेक-इन कर रहे हैं और एक एल्फुल ग्राउंस्टाफ आपकी मदद कर रहा है क्या आप जानते हैं इन दूनों रोल्स के बीच में क्या फरक है तो आईए जानते हैं पहली प्रोफाइल है कैबिन क्रू दसकाई वारियर्स कैबिन क्रू यानी एर होस्टेस और फ्लाइट एटेंडेट्स प्लेन के अंदर की दुनिया को मैनेज करते हैं ये सिर्फ मुस्कुराने और ड्रिंक सर्फ करने तक सिमित नहीं है इनका काव बहुत ही चैलेंजी और एक्साइटिंग होता है इनकी कुछ में रिस्पॉसिबिलिटिस होती हैं जैसे कि पैसेंजर सेफटी हर फ्लाइट के पहले केविन क्रू को सेफटी चेक्स करने होते हैं और एंशूर करना होता है कि सभी सेफटी एक्किप्मेंट्स जैसे कि लाइफ जैकेट्स और ऑक्सिजन मास्क सही जगा पर हैं कश्टमर सर्विस आपने देखा होगा कैविन क्रू हर पैसेंजर को कॉफ़र्टेबल और खुश फिल कराने की कोशिश करती हैं इनकी ट्रेनिंग इसी चीज़ पर फोकुष्ट होती है कि एमरजेसी सिचेशन में भी ये काम और कॉम्प्रेस्ट रहे हैं इन फ्लाइट सर्विसेज ये लोग मेल सर्व करते हैं क्वेरिस हैं और इंशूर करते हैं कि फ्लाइट का एट्मस्पेर प्लेजेंट रहे हैं क्या आपको पता है कैविन क्रू को फाइट फाइटिंग परस्टेट और सभी डिफ्रेञ्स की ट्रेनिग भी दी जाती है दे truly the warriors of the sky दूसरी profile है ground staff, अब बात करते हैं ground staff की जो एरपोर्ट के ground operations को smoothly चलाते हैं ये लोग passengers और airlines के पीच एक important link होते हैं इनकी कुछ main responsibilities होती हैं जैसे की check-in services ground staff passengers को check-in कराते हैं boarding pass देते हैं और luggage को tag करते हैं ये ensure करते हैं कि सब कुछ टाइपर और accurately हो security checks, ये लोग passengers और उनके luggage के security check करते हैं और ensure करते हैं कि कोई भी prohibited item aircraft में ना ले जाए customer assistance, flight delays, cancellations या किसी भी query में ground staff passengers की मदद करते हैं इन्हे patients और problem solving skills की जरूरत होती है baggage handling, इनका काम luggage को aircraft में डोड करना और destination पर unload करना भी होता है ground staff के बिना कोई भी flight time lead और smoothly operate नहीं हो सकती career opportunities and growth दोनों रोल्स में career growth और opportunities काफी अच्छी होती हैं airlines, regular recruitment tribes conduct करती रहती हैं experienced cabin के उन सीनियर डोल्स जैसे की pressure या infrared manager तक पहुँच सकते हैं और ground staff भी senior management positions जैसे की airport operations manager तक drop कर सकते हैं अगर आपको aviation industry में career बिनाना है तो अल्डोज aviation institute के aviation forces आपको इन job profile में job करने में काफी help करते हैं आपको best training और placement assistance मिलता है जो आपके dream को पूरा करने में मदद करते हैं तो आप क्या choose करेंगे एक thrilling life as a cabin crew या फिर एक stable और dynamic role as a ground staff comment करके हमें चुरूर बताएं और हाँ अगर आप airport ground staff या cabin crew के course में admission लेना चाहते हैं तो आप हमें हमारे दिये गए number पर call कर सकते हैं धन्यवाद